मस्कार आप देख रहें News 11 भारत और आपके साथ मैं हूँ दीपक कुमार अमिता बच्चन और अभिशेक बच्चन के कोरोना पॉजटिव आने के बाद अब एश्वर्या राय बच्चन को भी कोरोना पॉजटिव पाया गया है अश्वर्या राय बच्चन और उनकी बेटी आराध्या बच्चन के टेस्ट रिज़ल्ट पॉजटिव आया है इससे फैंस और बच्चन परिवार के लिए परिशानी और बढ़ गई है शनिवार रात, इश्वरया, राइबचन, आराध्या बचन और जया बचन का टेस्ट निगेटिव आया था BMC के हवाले से पता चला है कि रवीवार को इन तीनों के टेस्ट दोबारा किये गए जुसमें आश्वर्या और आराध्या का टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आया जया बच्चन अभी भी कोरोना नेगेटिव है रवीवार सुभा अमिताब के बंगले जलसा को BMC ने सैनिटाइज किया अम्यताब बच्चन अम्यताब बच्चन I am wanting to talk to all the doctors, nurses and the staff at Nanavati Hospital for their tremendous work that you are doing in these very trying circumstances अभी हाली में मैंने ट्विटर पे एक सूरत, गुजरात में सूरत में एक बिलबोर्ड लगा हुआ था जिसमें लिखा था कि आपको मालूम है मंदिर क्यों बंद है क्योंकि भगवान जो है सफेद कोट पहन कर हस्पतालों में काम करना है आप जितने भी डॉक्टर्स, नैस्स और जितने भी हॉस्पिटल्स में काम करना है आप सब में एक इश्वर का रूप है आप सब इतनी महनत के साथ इंसानियत के लिए काम करना है आप जीवनदाई बन गए हैं आप और में आप लोगों को खाथजोड़ कर आपकी सरहना करता हूं नतमस्तक हूं मैं आपके सामने बहुत ही सरաहनी काम हो रहा है और आप ना होते तो ना जाने इंसानियत कहा जाती तो मैं आप सब लोगों से कहना चाता हूं मैं जानता हूं कि ये दिन थोड़ी से निराश जनक रहे there are trying times everyone is being worked to their absolute limits there is always fear, there is there is perhaps depression but please do not despair do not panic we are all together in this we are all working together and we hope and wish that very soon we shall come out of these extraneous circumstances. Thank you so much, Nanavati Hospital, and all the nurses and doctors, and the people that are working there, the staff at Nanavati Hospital. I have had a wonderful experience every time I have been to your facility. And I know that you are the love of your love.